नमस्कार दोस्तों, मैं गोपाल और आप सभी का वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो जैसे कि दोस्तों, E Shram Card के रिगार्डिंग सरकार की तरफ से दो बड़ी अपडेट निकल करके आ चुकी है, जिसके बारे में आप सबको पता होना चाहिए। तो क्या है अपडेट, आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, आप बने रहिएगा। तो जैसे कि दोस्तों, E Shram Card का अप्लाई करने का लास्ट डेट 31 दिसंबर तक है। तो बिल्कुल ऐसा नहीं है दोस्तों, इसका लास्ट डेट अभी तक फिक्स नहीं किया गया है। जैसे ही लास्ट डेट फिक्स कर दिया जाता है तो मैं आपको एक पार्टिकुलर वीडियो के साथ बता दूंगा कि इसका लास्ट डेट इतना तक रखा गया है। तो जैसे कि दोस्तों, यूपी सरकार की तरफ से पाँच सौ रुपये जो होता है मजदूरी भत्ता के रूप में दी जाने की बात कही गई थी। इकतीस दिसंबर तक जो भी आवेदन होगा, इकतीस दिसंबर से पहले आवेदन जो भी करेगा उसको पाँच सौ रुपये की दर से मजदूरी भत्ता दी जाएगी। तो ऐसे में दोस्तों, काफ़ी सारे लोग इस अफवाह में पड़ गया है कि इसका लास्ट डेट इकतीस दिसंबर तक रखा गया है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जो भी सरकार होता है वो अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए ये सब रचते रहता है, तो आप इस अफवाह में न पड़े। और दोस्तों दूसरा अपडेट यह है कि जैसे कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप नज़दीकी नियरेस्ट सीएससी सेंटर जाते थे E Shram Card बनवाने के लिए। तो अब आप दोस्तों अगर आपके पास बायोमेट्रिक्स है तो अब आप बिना आधार रजिस्टर्ड मोबाइल के घर बैठे E Shram Card बना सकते हैं। तो यह दूसरा अपडेट है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको एक अपडेट के बारे में बता दूं, जैसे कि अगर आप अभी E Shram Card का ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट कीजिएगा तो वहां देखिएगा हैवी ट्रैफिक का प्रॉब्लम चल रहा है। ऐसा क्यों? तो देखिए दोस्तों, यूपी सरकार की तरफ से एक अनाउंसमेंट किया गया था कि जो भी असंगठित क्षेत्र के मजदूर अगर आवेदन करते हैं इकतीस दिसंबर से पहले, उसको पाँच सौ रुपये की दर से मजदूरी भत्ता दी जाएगी, तो ऐसा कहा गया था। इसीलिए दोस्तों इस साइड में अभी हैवी ट्रैफिक का प्रॉब्लम चल रहा है कि आप अभी आवेदन नहीं कीजिए, बाद में आवेदन कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों आप इस समस्या से समाधान पा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप मेरे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन में जाकर ऑल वाले नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए, इसी से आपको पल पल की अपडेट मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई एनर्जी के साथ एक अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.